आज़ कामगार टापिक गलवैनोमिटर है सबसे पहले हम डिफाइन करेंगे कि गलवैनोमिटर होता क्या है गलवैनोमिटर एक ऐसी डिवाइस है जिससे सर्कुट में यूज किया जाता है तक हमें बता चाल से लिए कि इसको अगर हम इंप्रिमेंट करना चाहें तो मैं एक साथा सा सब्सक्राइब करता हूं यहां मैंने एक सब्सक्राइब कर दिया यहां पर बैटरी लगा दी यहां पर एक रिजिस्टर और यहां पर एक स्विच्च कि जूरे हम स्विच्च क्लोज करेंगे सर्कृत मेंसे क्रांट फ्लो करने लगा है लेकिन हमें कैसे परता चलेगा कि केन रहा है या नहीं कर राए इसलिए हम सर्क्रेट में एक GALVANOMETER इंट्रडूस कराई हैं यही सर्क्रेट में दोबारा प्राम यहाँ मैंने थे सर्क्रेट दोबारा बनाती है लेकिन इस दफा मैंने एक GALVANOMETER भी इंट्रूस करा दिया जब हम स्विच को क्लोस करेंगे तो सर्कुट के से क्रैंट कुछ इस तरह फ्लो करेंगा यहां से क्रैंट फ्लो करता है रिजिस्टेंस के पास जाएगा फिर उसके बाद यहां गैल बैनमीटर पास गैलियमीटर के अपनी एक रिजिस्टेंट होती है जिसको आग गैंपल होगी पहले यह इस तरह होगी यानि बिलकुल जीरो जू ही क्रैंट फ्लो करेगा या फिर जू ही हम स्विच्छ क्लोज करेंगे यह तो केस था स्विच्छ ओपन्ट जू हम स्विच्छ क्लोज करेंगे कि एगयों की नीडल हमें डिफ्लेक्शन करेंगे कुछ किपस्तर है कि पहले यहां जीरो पी अब जीरो से इस ऩरहें इसे ने इसमों हो जोगी जो हमाएं पास यहां दिखाए देशे तो इसका हम स πरदी इसका हम यह का प्रिनसिपल सह चैक करना है कि इसके मिल्सय बागा करत अब reacts frequent में माणूम हो सकी के intrigant-cab flow कर रहा है if flow नहीं गरता galvanometer कभी भी हमें ये नहीं बता सकता कि करएंब कितना chron flow गरता हो लिस्तिक सरफ हमें यहीं ही सकता किtract bank flow कर रहा है , या sino क्रग fall नहीं कर रहा जब switch flows तो galvanometer की needle deflection & Spons match प्रिंसिपल में जैसा कि हमने एक लास्ट आपक पड़ा था फोस एक्टिंग ऑनक मुपिंग विट्रू इस पासिंग उसका हमें एजर्ट हमारे पास टॉट प्रोडियो सुवा था जुसको हमने यह एक्स्प्रेशन दिया था D for magnetic field, I for current, N for number of turns of coil and A for the area of coil अब हमारे पास यह एक्स्प्रेशन भी आ गया इसी यही एक्स्प्रेशन यूस होगा गल्वेनोमिटर के अंदर ताकि हम गल्वेनोमिटर की निडल की रिफ्लेक्शन देख सकें क्यूंके इसकी निडल किसी एक्सी एंगल से डिफ्लेक्ट होती है जैसा के हमने यहाँ पर देखा पहले यह नीडल जीरो पर ती उसके बाद इंडल यहाँ लेंग तो इसने कुछ नगज एंगल एक्लीवन पोजिशन में साथ बना रहा यहां से इस तरह से एक positive terminal एक negative front यहां पर आ गया, number of turns वो उसी coil के अंदर होंगे, जिस coil में यह needle जिसके साथ लगी है और area भी उसी coil में होगा